जय हिंद दोस्तों, ताइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं बीना पढ़े कॉपी कैसे लिखें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी क्लास 10th या 12th के स्टूडेंट हैं और 2024 में अगर आप फाइनल एग्जाम देने वाले हैं, जो स्टूडेंट अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, कुछ भी नहीं, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बीना पढ़े आप कॉपी लिख सकते हैं। स्टूडेंट कहते हैं कि बिना पढ़े सर कॉपी कैसे लिखेंगे, ये वीडियो आपके लिए है। अगर इस वीडियो को पूरा देखकर जाते हैं तो आप भी अपने बोर्ड एग्जाम में 400 प्लस नंबर अचीव करेंगे। जी हाँ दोस्तों, एक बार इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, काफी शानदार ट्रिक लेकर आए हैं और ये ट्रिक यानी पांच ट्रिक लेकर आए हैं। अगर ये पांच ट्रिक आप अपने एग्जाम में लगा देते हैं तो नंबर की बारिश हो जाएगी, ठीक है ना। तो बिना पढ़े कॉपी आप लोग लिख सकते हैं, घबराइए नहीं। साथ ही साथ आप लोग बिना पढ़े 400 प्लस नंबर लेकर आएंगे, ठीक है ना। बिना पढ़े 400 नंबर, देखिए एग्जाम में पढ़ने से कुछ नहीं होता है, उसमें सारा चीज देखना पड़ता है, कॉपी कैसे लिखना है, कहाँ पर क्या होता है, एग्जाम में कैसे नंबर देता है, ये सारा चीज अगर आप जानते हैं तो आप आराम से 400 प्लस नंबर ला सकते हैं। और बिना पढ़े 95%, जी हाँ दोस्तों, 95% का मतलब हो गया 450 प्लस, ठीक है ना। तो आप 450 प्लस नंबर भी ला सकते हैं, इसमें कहीं पर भी दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इस वीडियो को देखने के बाद ना आप लोग समझ जाइएगा सारा चीज और फिर आप लोग कमेंट करके जवाब दीजिएगा, ठीक है। चलिए, अगर आपको कुछ नहीं आता है, जी हाँ दोस्तों, अगर मान लेते हैं कि आपको कुछ आता ही नहीं है तो आप एग्जाम में क्या लिखेंगे। अगर आपको कुछ आता ही नहीं है तो आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपको कुछ नहीं आता है तो एग्जाम में आपको कैसे लिखना है और कौन सा ट्रिक लगाना है, ठीक है। आप कॉपी में क्या लिखेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर हमको तो कुछ आता नहीं है तो सर कॉपी में क्या लिखें, कॉपी में क्या लिखना है ये भी हम आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ ही साथ आपको कैसे लिखना है, कॉपी कैसे लिखना चाहिए और लिखने का सही तरीका क्या है ये भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। पूरी जानकारी वीडियो में दिया गया है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखें, ये पूरी जानकारी वीडियो में देखें, सारा चीज आपका जो है डाउट क्लियर हो जाएगा और आप भी जो है 95% मार्क्स पक्का लेकर आएंगे 2024 बोर्ड एग्जाम में, ठीक है ना। अगर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो घबराइए नहीं, वीडियो को पूरा देखिए और ये ट्रिक एग्जाम में जरूर लगाकर आइएगा, क्योंकि अब आपके पास बहुत ही कम समय बच गए हैं, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं हम अपने रूल नंबर फर्स्ट की ओर और एक एक करके समझिएगा। रूल नंबर फर्स्ट है दोस्तों, देखिएगा काफी शानदार ट्रिक लेकर आए हैं। कह रहा है कि सबसे पहले आप एग्जाम में काला और नीला पेन लेकर जाएं। जी हाँ दोस्तों, बहुत स्टूडेंट यहाँ पर गलती कर देते हैं, वो केवल एक पेन लेकर जाते हैं, नीला पेन। दोस्तों नीला पेन से काम नहीं चलेगा, ठीक है, नीला पेन से काम नहीं चलेगा, आपको काला पेन भी ले जाना है साथ में, ठीक है। काला पेन और नीला पेन दोनों पेन साथ में लेकर जाना है और दोनों पेन से लिखना है। कॉपी में ध्यान रहे, आपको प्रश्न संख्या जो है वो काला पेन से लिखना है। प्रश्न संख्या जो आप लिखेंगे प्रश्न संख्या वो आप लिखेंगे काला पेन से, ठीक है ना। और उसका जो आंसर लिखेंगे, उसका जो आंसर लिखेंगे वो आप लिखेंगे नीला पेन से। किससे लिखेंगे? नीला पेन से। काफी सुंदर लगेगा देखने में, जो भी आप लिखेंगे काफी सुंदर लगेगा। एग्जामिनर जो है ना वहां पर भर भर के नंबर देगा, ठीक है ना। तो हमेशा ध्यान रखें दो से अधिक पेन ले जाना है साथ में। हो सकता है मान लीजिए कोई पेन आपका मिस हो जाता है, काला या नीला, तो एग्जाम हॉल में एक दूसरे को स्टूडेंट जल्दी देता नहीं है, क्योंकि सबको पता है कि ये एग्जाम है, कोई बच्चा का खेल नहीं है, ठीक है ना। तो सबसे पहले लोग अपना देखता है, बाद में दूसरे को देखता है, ठीक है। इसलिए दो से अधिक पेन ले जाने की कोशिश करें। अगला है कि आपको पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा और उसके लिए एक निश्चित समय दिया जाएगा। आपको भी पता है ऑब्जेक्टिव आपको बनाना है ओएमआर पर। किस पर बनाना है ऑब्जेक्टिव? ओएमआर सीट पर बनाना है। और दोस्तों कहिएगा ओएमआर सीट कैसे भरा जाता है, तो इसके लिए वीडियो बन गया है, जाकर देख लीजिए। ओएमआर जो है 2024 में कैसे भरना है और उसका जो सही तरीका है वो क्या है, वो वीडियो हम बना दिए हैं, जाकर जल्दी से आप लोग देख लीजिए, ठीक है। तो ओएमआर को आपको ऑब्जेक्टिव में भरना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहाँ भरेंगे? ओएमआर में। और इसके लिए एक निश्चित समय दिया जाएगा, उतना देर में आपको ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करना है ओएमआर में, फिर आपसे ओएमआर कॉपी जो है आपसे ले लिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये सारा चीज आप समझ गए। आइए अब रूल नंबर सेकेंड को समझते हैं। दोस्तों अब आप, आपके सामने है रूल नंबर सेकेंड, कह रहा है उसके बाद आपको सब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा, ठीक है। आपको पता है ऑब्जेक्टिव के बाद आपको सब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाता है, ठीक है ना। तो उसको आपको बनाना है। ध्यान रहे आपको फर्स्ट पेज में आपको काट पीट कर नहीं लिखना है, बिल्कुल दोस्तों ध्यान रहे, जब first impression is the last impression होता है। अगर शुरुआत जो है ना आपका कॉपी में अच्छा रहेगा तो एग्जामिनर उसी के हिसाब से आपको नंबर देगा, ठीक है ना। तो फर्स्ट पेज कॉपी का फर्स्ट पेज यानी कि दो से तीन पेज तक आपको जो है बिल्कुल भी काट पीट कर इस तरह से और इस तरह से ज्यादा काट पीट नहीं करना है। अगर काटते भी हैं तो एक लाइन में उसको इस तरह से काटिए, लेकिन कोशिश करें कि दो से तीन पेज में आपको बिल्कुल भी इस तरह की गलती नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए कह रहा आपको राइटिंग जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा लिखना। देखिए ये राइटिंग जो है ना ये कैसे सुधारा जाता है, इसके लिए भी हम वीडियो बना दिए हैं, वहां पर आप जाकर देख सकते हैं आप अपने राइटिंग को एक सप्ताह के अंदर में कैसे अच्छा कर सकते हैं। ये वीडियो हम बनाए हैं चार पांच दिन पहले, उसको जाकर देख लीजिए, ठीक है। तो एग्जामिनर जो है ना राइटिंग पर काफी अच्छा नंबर देता है और राइटिंग का इफेक्ट हर एक स्टूडेंट, स्टूडेंट का जो राइटिंग है वो हर एक टीचर पर पड़ता है, ठीक है। आप कोशिश करें जितना साफ साफ हो, ठीक है, जितना साफ साफ हो और सुंदर राइटिंग हो, ठीक है। भले कम लिखिए लेकिन साफ साफ लिखिए और सुंदर राइटिंग में लिखिए, जिससे क्या होगा एग्जामिनर जो है ना वहां पर आपको फुल मार्क्स देगा, एक भी नंबर वहां पर आपका नहीं काटेगा, ठीक है। जितना सुंदर लिखेंगे ना board exam में लिखावट काफी इंपॉर्टेंट होता है, जितना ज्यादा आप लिखेंगे सुंदर उतना ही ज्यादा आपको नंबर वहां पर मिलेगा, ठीक है ना। तो साफ साफ लिखने की ज्यादा कोशिश करें, धीरे धीरे लिखिए। अगर राइटिंग खराब है तो धीरे धीरे लिखे, ठीक है, और साफ साफ लिखने की कोशिश करें। धीरे धीरे लिखने से क्या होगा कि आपका जो राइटिंग है ना वो देखने में काफी सुंदर लगेगा। क्लियर है ना। आइए अब बढ़ते हैं रूल नंबर थ्री की ओर।
दोस्तों अब आपके सामने है रूल नंबर थ्री। कह रहा जब आपको प्रश्न कॉपी मिलेगा, प्रश्न का जो कॉपी मिलेगा उस समय आप प्रश्न को सही सही जरूर पढ़े। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न पढ़ने के लिए आपको पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, जल्दबाजी में क्वेश्चन बनाना शुरू कर देते हैं। उसको ये नहीं पता है कि इसमें कौन सा क्वेश्चन जो है हमसे पहले बनेगा, कौन सा क्वेश्चन पर बाद में समय देना है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन सबसे आसान हो, जिसका आंसर आपको पता हो, पहले आप क्वेश्चन को पढ़ ले, एक बार बारीकी से पूरा क्वेश्चन को पढ़ ले। पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है, और इस पंद्रह मिनट में पूरे क्वेश्चन को एक बार सही ढंग से पढ़ लें, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि इसमें जो आसान क्वेश्चन है वो कौन सा है और हार्ड क्वेश्चन जो है वो कौन सा है, ठीक है। तो जो आसान क्वेश्चन होगा उसको आप, जिसका आंसर आप पहले दे, दे सकते हैं, उसको आप पहले लिख लीजिएगा और उसको बना लीजिएगा, ठीक है ना। इसलिए हम आपको कह रहे हैं कि पहले आप लोग एक बार क्वेश्चन को जरूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद है, कॉपी लिखते समय आप उसमें गलत शब्द जैसे गाली हो गया, गाना हो गया, कसम हो गया, ये सब नहीं लिखना है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, कभी-कभी वो अपना इमोशनल बातें लिख देते हैं। क्या कर देते हैं, इमोशनल बातें लिख देते हैं। तो ऐसा करने से जो है ना एग्जामिनर आपको नंबर नहीं देगा भाई, ठीक है। एक बात में, एक लाइन में समझ लीजिए, ठीक है। अगर आप सोचते हैं कि हम गाना लिख देते हैं या शायरी लिख देते हैं, ठीक है, इससे हमको नंबर मिल जाएगा, या इमोशनल बातें लिख देते हैं या कसम दे देते हैं, ठीक है, या उसमें बहुत सारे स्टूडेंट ये भी करते हैं अभी के समय में कि दो सौ रुपए का और हजार रुपए का इस तरह से नोट दे देते हैं। तो आपको क्या लगता है इससे नंबर मिल जाएगा? एग्जामिनर जो है ना ये रुपए भी रख लेगा और एक भी नंबर नहीं देगा, क्योंकि कॉपी जो है ना वो कैमरा के निगरानी में चेक होता है आपका, ठीक है। वो कॉपी आपका कैमरा के निगरानी में चेक होता है, इसलिए आप उसमें रुपए पैसे रखने की कोशिश नहीं करिएगा, ठीक है। इससे आपको जो है ना नुकसान होगा कि नंबर आपका काट लिया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी इस तरह की बातें नहीं लिखें। इससे अच्छा है कि आप लोग अपने मन से कुछ बना बनाकर उसमें जवाब दें। अगर आपको नहीं आता है तो इस चीज के लिए हम आपको कह रहे हैं कि आपको हम बताएंगे कि कैसे लिखना है जब किसी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता हो, ठीक है। तो ये रूल नंबर थ्री समझ गए। अब आइए रूल नंबर फोर को समझिएगा। दोस्तों अब आपके सामने है रूल नंबर फोर। देखिए कह रहा है इसमें कि सभी प्रश्नों का जवाब देना है। जी हाँ दोस्तों, एक भी प्रश्न को छोड़ना नहीं है, भले कोई क्वेश्चन आता हो नहीं आता हो, फिर भी अपने मन से बना बनाकर लिखना है। खाली छोड़ देंगे जीरो नंबर मिलेगा, कुछ लिख देंगे तो एक से दो नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है। आप बनाकर लिख दीजिए, ठीक है। कोई भी प्रश्न छोड़ के नहीं आना है, ध्यान रहे, ठीक है। उसके बाद है, अगर आपको आता है, अगर आपको आता है तो पूरा लिखिए। किसी क्वेश्चन का आंसर अगर आपको आता है पूरा तो पूरा लिखिए, अगर आधा आता है तो आधा भी जरूर लिखें, क्योंकि आपको पता होना चाहिए एग्जामिनर जो है ना आपको स्टेप मार्किंग पर नंबर देता है, ठीक है। अगर कोई पांच नंबर का क्वेश्चन है, अगर वो आप मान लीजिए दो से तीन लाइन लिख दिए हैं तो आपको वहां से जो है ना दो, दो नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है, दो नंबर आपका वहां से मिल जाएगा। लेकिन यही चीज मान लीजिए आप नहीं लिखते हैं तो आपको जीरो नंबर मिलेगा, तो क्या करिएगा, लिखिएगा या नहीं लिखिएगा? तो आपको लिख के आना है, ठीक है ना, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। जो स्टूडेंट कुछ भी नहीं पढ़े हैं ये सारा ट्रिक जरूर लगाइएगा। साथ ही साथ अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आता है तो क्या करें, ये सवाल आपके मन में है। अगर मान लीजिए कोई प्रश्न आता ही नहीं है तो वहां पर करना क्या है, आइए रूल नंबर फाइव में इसको हम समझते हैं। अब दोस्तों रूल नंबर फाइव है, और आपको अब आपको कैसे लिखना है, अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता है तो उसको कैसे लिखेंगे। सबसे पहला है कीवर्ड। ध्यान दीजिए, ये कीवर्ड काफी इंपॉर्टेंट होता है। कीवर्ड का मतलब हो गया जैसे आप कोई क्वेश्चन है आपके सामने, ठीक है, जैसे मान लीजिए गोलीय दर्पण के बारे में आपसे पूछ रहा है, किसके बारे में, गोलीय दर्पण के बारे में आपसे पूछ रहा है। तो कीवर्ड क्या होता है, गोलीय दर्पण के बारे में पूछ रहा है कि गोलीय दर्पण क्या है। मान लीजिए इसका आंसर आपको नहीं पता है, लेकिन आपको ये पता है कि दर्पण क्या होता है, यानी कि शीशा जो होता है, मिरर, इसके बारे में भी अगर आप लिख देते हैं तो दो से तीन नंबर आपको मिल ही जाएगा दोस्तों, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और छोड़कर आते हैं तो आपको जीरो नंबर मिलेगा। तो कीवर्ड का मतलब समझ गए, कोई एक वर्ड को पकड़िए और वहां से लिख दीजिए। दूसरा है, आप देखिए किसी भी क्वेश्चन को लिखेंगे ना तो साफ साफ लिखेंगे, ठीक है, साफ साफ लिखेंगे और सुंदर राइटिंग में लिखेंगे। जितना साफ लिखेंगे, जितना सुंदर लिखेंगे, उतना ही आपको अच्छा नंबर मिलेगा। उसके बाद हमारा अगला है, देखिए इसमें जो है ना आपको किसी भी क्वेश्चन का जब आंसर लिखते हैं तो इसमें देखिए खंड आपको लिखना बहुत जरूरी है। खंड अ का जवाब दे रहे हैं या आप खंड ब का जवाब दे रहे हैं, ये लिखना काफी जरूरी है। अक्सर स्टूडेंट नहीं लिखते हैं, एग्जामिनर को समझ में ही नहीं आता है कि वो खंड अ का आंसर है या खंड ब का आंसर है, तो इससे आपका नंबर कट जाता है। ये बात का जो है ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आप जब कोई प्रश्न लिखते हैं तो उसमें प्रश्न पूरा नहीं लिखना है, केवल प्रश्न संख्या लिखना है। क्या लिखना है, केवल प्रश्न संख्या। जैसे एक बना रहे हैं तो प्रश्न संख्या एक सिर्फ लिखिए, ठीक है, ज्यादा इसमें क्वेश्चन नहीं लिखना है, ठीक है। और पांचवा चीज देखिए, जितना भी चीज आप लिखते हैं, ठीक है, उसमें आप देखिए कॉपी में जो है ना गैपिंग जो है जरूर छोड़ छोड़ कर लिखिएगा, ठीक है। जैसे कोई क्वेश्चन मान लीजिए यहां से यहां तक आप लिख दिए हैं, ठीक है, तो नीचे से एक लाइन छोड़ देना है, फिर दूसरे लाइन से लिखना शुरू करना है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये पांच ट्रिक आप अपने एग्जाम में लगाते हैं और आप देखिएगा कि आपका नंबर जो है ना भर भर के आएगा, ठीक है, आपका नंबर जो है भर भर के आएगा, एक भी नंबर एग्जामिनर नहीं काटेगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है, क्या करना है, सारा चीज बता दिए हैं। अगर ये वीडियो आपको समझ में आ गया, जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह से आने वाला आगे का वीडियो आपके पास पहुंचता रहे। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।